हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे और आपके अपना यूट्यूब चैनल मन जागे क्लासेस पे। दोस्तों आज का हम लोग का लेक्चर होने वाला है UTRICHOTANAGPURPARMANDAL। जी हाँ दोस्तों, कल हम लोग ने पलामू प्रमंडल या पलामू डिवीज़न पढ़ चुके थे। आज हम लोग NORTHCHOTANAGPURPARMANDAL या UTRICHOTANAGPURPARMANDAL हम लोग करने वाले हैं, ठीक है। यदि आप हमारे चैनल से नहीं जुड़े होंगे तो चैनल से जुड़िए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा दीजिए, क्योंकि हम लोग रेगुलर वीडियो डालते हैं, डेली क्लास चलती है झारखंड जीके का। यदि आपको झारखंड जीके में मास्टर बनना है और कॉम्पिटिटिव एग्जाम में अच्छा स्कोर करना है तो हमारे चैनल से बेशक जुड़ सकते हैं, ठीक है। जरूरी नहीं कि झारखंड जीके का ही हम लोग कराते हैं, सिर्फ ऑल इंडिया का भी तैयारी हम लोग करवाते हैं अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से। तो हमारे चैनल से जुड़िए जितने जल्दी हो सके। तो हम लोग इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट अपडेट भी देते रहते हैं टाइम टू टाइम। हमारे टेलीग्राम से जुड़िए मन जागे क्लासेस 43 पे, और यूट्यूब पे जुड़ना ही जुड़ना है, ठीक है। देखिए जैसे JPSC हो गया, सचिवालय हो गया, फॉरेस्ट गार्ड हो गया, उत्पाद सिपाही हो गया, झारखंड पुलिस सिपाही और तमाम एग्जाम जितने भी झारखंड में आने वाले हैं, ठीक है, सारे एग्जाम का तैयारी हम लोग करते हैं। झारखंड जीके का सिलेबस सब में एक ही होता है, ठीक है, सिर्फ थोड़ा JPSC में थोड़ा सा ऊपर होता है लेवल का है, उसमें और कुछ टॉपिक कवर उसे बाद में हम करवाएंगे। फिलहाल हमें JSSC का जितना सिलेबस है वो हम करेंगे, ठीक है। जो टीचर वगैरह में पूछा जाता है फॉरेस्ट गार्ड उत्पाद सिपाही में, पहले वो कवर करेंगे, फिर लास्ट में हम लोग JPSC के छोटा मोटा टॉपिक वो हम कवर करेंगे, ठीक है। तो हमारे चैनल से जुड़िए जितना जल्दी हो सके तो। चलिए चलिए दोस्तों, इसको थोड़ा सा कलर चेंज कर लेते हैं थोड़ा सा, चलिए हाँ चलिए आज हम लोग क्या करने वाले हैं, देखिए आज हम लोग HAZARIBAGH का भौगोलिक स्थिति पढ़ेंगे, ठीक है। HAZARIBAGH का पहला, दूसरा पॉइंट पढ़ेंगे कि चतरा, कोडरमा, GIRIDIH, रामगढ़ जिला कैसे बना, ठीक है। तीसरा तीसरा क्या पढ़ेंगे हम लोग, तीसरा DHANBAD और बोकारो जिला कैसे बना वो हम लोग पढ़ेंगे। और UTRICHOTANAGPUR के बारे में थोड़ा बहुत देख लेंगे पॉइंट, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। चलिए, तो आप लोग पता ही का पता ही होगा कि UTRICHOTANAGPURPARMANDAL में कितना टोटल डिस्ट्रिक्ट है, टोटल सात है, पहले बता चुके फर्स्ट क्लास में सात है। कौन कौन है इसका नाम आपको पता ही होगा शायद, चतरा, कोडरमा, GIRIDIH, रामगढ़, DHANBAD, बोकारो, ठीक है, ये सब है, आप लोग देख लीजिएगा HAZARIBAGH. तो इसमें इसमें हम नहीं चलेंगे, हम लोग मेन टॉपिक आज मतलब इसका डिस्कस करेंगे कर करके। चलिए देखिए दोस्तों, HAZARIBAGH UTRICHOTANAGPUR के उत्तर पूर्व भाग में स्थित है। HAZARIBAGH कहाँ स्थित है, देखिए दोस्तों, आप लोग नोट्स बनाना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके आराम से बना सकते हैं। और दोस्तों इसका प्लेलिस्ट बना दिए, ठीक है, झारखंड जीके के नाम से, झारखंड ज्योग्राफी के नाम से प्लेलिस्ट बना हुआ, जाइए, और नंबरिंग भी किया हुआ, आज चौथा लेक्चर है हम लोगों से भी, ठीक है। चलिए, HAZARIBAGH UTRICHOTANAGPUR के उत्तर पूर्व भाग में स्थित है, किसमें, NORTH CHOTANAGPUR, नागपुर के कहाँ पे स्थित है, उत्तर पूर्व, नॉर्थ ईस्ट में स्थित है, ठीक है। उत्तर पूर्व मतलब नॉर्थ ईस्ट में स्थित है HAZARIBAGH, नॉर्थ छोटा नागपुर के नॉर्थ ईस्ट में HAZARIBAGH स्थित है, आपको पता होना चाहिए। और ये समुद्र समुद्र तल से, सी लेवल से कितने ऊंचाई पे क्वेश्चन बन जाता है, तो 2000 फीट है, ठीक है, याद रखना है। HAZARIBAGH सी लेवल से समुद्र तल से ऊंचाई कितना है, 2000 फीट के लगभग है, ठीक है, 2000 फीट याद रखना आपको। और HAZARIBAGH का मुख्य नदी क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में, HAZARIBAGH का नदी मुख्य नदी कौन कौन सा है, तो आपको याद रखना कौन कौन सा है, दामोदर याद रखना है, दामोदर और बराकर, ठीक है, दो मुख्य नदी HAZARIBAGH का याद रखना है, ठीक है। चलिए चलिए आगे देखते हैं हम लोग। <coughs> चलिए हम लोग देखते हैं <coughs> HAZARIBAGH में। देखिए दोस्तों, आपको जैसा कि पता होगा कि हजारी सब, सब बहुत बड़ा HAZARIBAGH था, ठीक है। पहले HAZARIBAGH से ही देखते हैं कौन कौन सा डिस्ट्रिक्ट कटा है, ठीक है, हम लोग क्या करके देखते हैं HAZARIBAGH से कौन कौन डिस्ट्रिक्ट कटा है। चार डिस्ट्रिक्ट कटा HAZARIBAGH से, देखिए कौन कौन अभी देखते हैं क्या करके। चलिए पहले कौन कटा, पहले कटा GIRIDIH, इसके बारे में हम लोग सब देखेंगे, GIRIDIH, ठीक है। फिर दूसरा कौन कटा, चतरा। पूछता है क्वेश्चन, ठीक है, कि चतरा कौन किससे अलग हुआ, तो ऑप्शन दे देगा चार, तो आपको याद रखना HAZARIBAGH से अलग हुआ चार, कौन, GIRIDIH अलग हुआ HAZARIBAGH से, चतरा, फिर तीसरा कोडरमा, कोडरमा तीसरा, और चौथा कौन है, रामगढ़। ये चारों है HAZARIBAGH से कटा हुआ है, कटा है, ठीक है, पहले से क्वेश्चन बनता है इसलिए हम करवा रहे हैं, अल्टरनेट करके करवा रहे हैं। आप लोग बस तसल्ली आराम से कल क्लास देखिए, आपको समझ में आ जाएगा पूरा, ठीक है। HAZARIBAGH था, HAZARIBAGH से क्या क्या कटा, GIRIDIH, चतरा, कोडरमा, रामगढ़, ठीक है। चलिए ईयर पूछता है एग्जाम में, कब कटा था ये, उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में सबसे पहले GIRIDIH, फिर चतरा उन्नीस सौ इक्यानवे में, ठीक है, फिर कोडरमा कब, उन्नीस सौ चौरानवे में, फिर रामगढ़ कब, रामगढ़ पता ही होगा आपको दो हज़ार सात में, रामगढ़ और खूंटी दो बना था ना दो हज़ार सात में, रामगढ़ और खूंटी, तो रामगढ़ दो हज़ार सात में, ठीक है। तो इतना चीज़ आपको याद रखना डेट के वाइज। चलिए अब हम लोग देखते हैं GIRIDIH में कितना ब्लॉक है और कितना सब डिवीजन है, क्योंकि क्वेश्चन तो आते हैं इस सबसे, ठीक है। तो GIRIDIH उन्नीस सौ बहत्तर में फॉर्मेशन हुआ HAZARIBAGH से अलग होके, तो इसमें ब्लॉक देखते हैं हम लोग कितना है, ब्लॉक देखेंगे बी, बी से ब्लॉक और सब डिवीजन प्रमंडल देखें, अनुमंडल, अनुमंडल, ठीक है, सब डिवीजन मतलब अनुमंडल होता है, ठीक है दोस्तों। तो ब्लॉक कितना है, तेरह ब्लॉक है GIRIDIH में, और अनु-, अनुमंडल कितना है, अनुमंडल चार है GIRIDIH ब्लॉक में, GIRIDIH में, ठीक है। ठीक उसी तरह राम, चतरा में कितना ब्लॉक है, चतरा में बारह ब्लॉक है, और अनुमंडल कितना है चतरा में, सब डिवीज़न दो है। याद रखना, डाटा आते हैं एग्जाम में उठ के, ठीक है, इसलिए हम लोग एग्जाम ओरिएंटेड करवा रहे हैं, ज़्यादा लेंदी नहीं, जो एग्जाम में आते हैं वही से हम लोग करवा, इसलिए आराम से देखिए, नोट्स बनाना होगा तो वीडियो को पॉज करके आराम से लिखिए, ठीक है, और बाकी सुन लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, दो तीन बार वीडियो देखिएगा तो याद हो जाएगा। चलिए अब कोडरमा, कोडरमा में कितना ब्लॉक है, कोडरमा में छः ब्लॉक है, ठीक है, और अनुमंडल कितना है, एक है। उसी तरह रामगढ़ में भी ऐसे ही है, छः ब्लॉक और अनुमंडल एक, ठीक है, याद रखना है। चलिए हो गया, आप लोग देख लीजिए एक बार, तेरह ब्लॉक चार अनुमंडल, चतरा में बारह ब्लॉक दो अनुमंडल, कोडरमा में छः ब्लॉक एक अनुमंडल, और रामगढ़ में छः ब्लॉक एक, रामगढ़ और कोडरमा में एक ही लगभग सेम है, ठीक है। चलो आप लोग देख लीजिएगा, HAZARIBAGH से कौन कौन अलग हुआ, GIRIDIH, चतरा, कोडरमा, रामगढ़, बस आपको इतना रखना है। चलिए अब हम लोग देखते हैं DHANBAD और बोकारो। <coughs> चलिए दोस्तों, DHANBAD का फॉर्मेशन कब हुआ था? उन्नीस सौ, DHANBAD उन्नीस सौ छप्पन। अब क्वेश्चन ये पूछता है कि किससे किससे बना था DHANBAD, ठीक है। तो देखिए DHANBAD किसके किससे मिलकर बना था, शुरू में जब बना था, चलिए देखिए पुराना DHANBAD प्रमंडल, DHANBAD प्रमंडल, चास, और तीसरा कौन था? सदर प्रमंडल, सदर प्रमंडल, ठीक है। ये तीनों मिला के DHANBAD का फॉर्मेशन हुआ था उन्नीस सौ छप्पन में। पुराना DHANBAD, पुराना DHANBAD प्रमंडल, चास जो अभी बोकारो में है, और सदर प्रमंडल, तीनों मिला के DHANBAD का फॉर्मेशन हुआ था उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में। कब? उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में, ठीक है। इतना याद रखना आपको। नया जिला बनाया गया था उन्नीस सौ छप्पन में DHANBAD, ठीक है। ठीक उस उन्नीस सौ छप्पन के बाद उन्नीस सौ इक्यानवे में, उन्नीस सौ इक्यानवे में एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे, कब? एक अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे में बोकारो जिला बनाया गया था। किसमें? बोकारो। बोकारो क्वेश्चन पूछेगा, बोकारो किसके कट के बनाया था? याद रखिएगा DHANBAD, ठीक है। DHANBAD, DHANBAD कट के बना था बोकारो। कुछ मतलब ज़्यादा पार्ट DHANBAD का था, कुछ पार्ट GIRIDIH का था, तो मैक्सिमम पार्ट DHANBAD का ही था। तो बोकारो उन्नीस सौ इक्यानवे में DHANBAD से कट कर बना हुआ था, ठीक है। इतना याद आप, इतना डेट आपको याद रखना है। चलिए ये हो गया। चलिए अब आगे, आगे देखते हैं हम लोग। अब हम लोग देखते हैं कि UTRICHOTANAGPUR के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। UTRICHOTANAGPUR, UTRICHOTANAGPUR का महत्वपूर्ण जानकारी क्या क्या है? महत्वपूर्ण जानकारी से क्वेश्चन आते हैं। महत्वपूर्ण जानकारी, महत्वपूर्ण पॉइंट बोल सकते हैं इसको, जानकारी जो भी है ये हम लोग देखेंगे, ठीक है। UTRICHOTANAGPUR के महत्वपूर्ण पॉइंट कौन कौन सा हम लोग देखेंगे यहाँ पे। चलिए कौन कौन सा है देखिए तो हजार हम लोग बोलते हैं, आप लोग सुनिएगा, ठीक है। जहाँ लिखना होगा वहाँ लिख देंगे। HAZARIBAGH क्षेत्र धार्मिक स्थान के लिए बहुत फेमस था। कौन? धार्मिक स्थान के लिए, धार्मिक स्थान के लिए बहुत ज़्यादा फेमस था HAZARIBAGH, ठीक है। ये बात याद रखना आपको। चलिए, और जो आ, क्या बोलते हैं जैन तीर्थकार जो था, ट्वेंटी थर्ड जैन तीर्थकार पार्श्वनाथ, आपको पता ही होगा पारसनाथ का नाम उसी नाम पड़ा। ट्वेंटी थर्ड, ट्वेंटी थर्ड तीर्थकार पारसनाथ अपनी तपस्या यहीं पूरी की थी। कहाँ पे किए थे तपस्या? GIRIDIH डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है वो पारसनाथ, GIRIDIH डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, आपको पता ही होगा, ठीक है। ट्वेंटी थर्ड तीर्थकार क्वेश्चन पूछते हैं, ट्वेंटी थर्ड तीर्थकार का नाम क्या था? तो पार्श्वनाथ। चौबीस का क्या नाम था? महावीर, याद रखना है आपको। चलिए, जो पारसनाथ का फीट, जो पड़ा, जो पारसनाथ का पहाड़ है, पारसनाथ का जो पहाड़ है आपको पता है बहुत ऊंचा है, कितना इसका फीट पूछता है एग्जाम में, four four three one feet करके, ठीक है। इतना फीट के ऊंचाई पे है ये पारसनाथ, याद रखना, ठीक है। Four four three one feet, जो कि GIRIDIH जिला में पाया जाता है ये। और एक और क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि जीटी रोड, जीटी रोड जो है कहाँ झारखंड से कौन कौन सा जिला से पास होती है? तो आपको याद रखना GIRIDIH जिला से। जीटी रोड कहाँ से? GIRIDIH जिला से पास होती है, ठीक है, याद रखना, ये क्वेश्चन आ चुका है यहाँ से। ऑप्शन दे देगा GIRIDIH, बोकारो, DHANBAD, रांची दे देगा, ठीक है। तो याद रखना है कि ग्रैंड ट्रंक रोड जो है जीटी रोड HAZARIBAGH जिला से होकर गुजरती है। कहाँ से? सॉरी, GIRIDIH जिला होकर गुजरती है, याद रखना कहाँ से? GIRIDIH जिला होकर गुजरती है, ठीक है। चलिए चलिए, तो ये हम लोगों का मुख्य मुख्य पॉइंट था, ठीक है। इतना बस HAZARIBAGH UTRICHOTANAGPUR से यही सब मेन मेन पॉइंट है, बाकी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है नहीं, ठीक है। अब हम लोग रिवीजन करवा देते हैं, कल जैसे कैसे करवाए थे, एक रिवीजन के रूप में करवा देंगे यहाँ पे। जैसे चलिए यहाँ हम लोग जिला लिखेंगे, मेन पॉइंट यही है, उधर भूल जाइए इधर याद रहेगा तो एग्जाम में काम बन जाएगा। जिला यहाँ लिखेंगे, फिर यहाँ गठन का तारीख लिखेंगे, गठन का तारीख कब हुआ था, ठीक है, किससे अलग हुआ था ये भी लिखना है, क्वेश्चन आता है किससे अलग हुआ, ठीक है। तीसरा लिखेंगे ब्लॉक, और चौथा लिखेंगे सब डिवीजन अनुमंडल, ठीक है। चलिए ये शॉर्ट रिवीजन हो जाएगा, ये इसको देखिएगा आराम से, यही क्वेश्चन यहीं से बनना है, ठीक है। चलिए जिला पहले HAZARIBAGH लिखते हैं यहाँ पे, HAZARIBAGH, फिर GIRIDIH, GIRIDIH, फिर चतरा, ठीक है, फिर कोडरमा, कोडरमा, रामगढ़, ठीक है, फिर DHANBAD बोकारो, DHANBAD बोकारो, सात हैं टोटल देख लीजिए। चलिए HAZARIBAGH, HAZARIBAGH गठन तिथि कब है? इसका तिथि बहुत पुराना 1899 में, इसका छोड़िए भी, रहने दीजिए इसका, ठीक है, देख लेंगे बाद में, ठीक है। किससे अलग होता है? अलग किसी से नहीं होता, पुराना ही, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। HAZARIBAGH में कितना ब्लॉक है तो आपको ये कमेंट करके बताना है, ठीक है। HAZARIBAGH वाला हम नहीं बता रहे हैं, <laughs> आपको बताना है यहाँ पे HAZARIBAGH वाला, ठीक है, दोनों कमेंट करके। चलिए GIRIDIH में कितना, <laughs> GIRIDIH छोड़िए, GIRIDIH कब हुआ था अलग? 1972 में। चतरा उन्नीस सौ इक्यानवे में बता चुके हैं। कोडरमा उन्नीस सौ चौरानवे में, डेट आपको याद हो जाएगा ऐसे ही। रामगढ़ 2007 में, DHANBAD उन्नीस सौ छप्पन में, और बोकारो उन्नीस सौ इक्यानवे में, डेट आपको याद देख लीजिए, ठीक है। किससे अलग हुआ था GIRIDIH? देखिए HAZARIBAGH से हुआ था GIRIDIH अलग, बता चुके हैं चार कौन कौन, HAZARIBAGH, ये भी HAZARIBAGH से हुआ था, चतरा, कोडरमा भी HAZARIBAGH से हुआ था, रामगढ़ भी HAZARIBAGH से हुआ था, ठीक है। DHANBAD किससे अलग हुआ था? पुराना मानभूम से, इसको मानभूम बोलते हैं, जैसे तीन बोले थे पुराना DHANBAD, इसको मानभूम बोल सकते हैं आप, मानभूम से, ठीक है। DHANBAD मानभूम से अलग हुआ था और बोकारो DHANBAD से, ठीक है, याद रखिएगा। GIRIDIH HAZARIBAGH से, चतरा HAZARIBAGH से, कोडरमा HAZARIBAGH से, रामगढ़ HAZARIBAGH से, DHANBAD, पुराना DHANBAD या तो मानभूम बोल सकते हैं इसको, ठीक है, पहले मानभूम बोला जाता है इसको। और बोकारो किससे अलग हुआ? DHANBAD से अलग हुआ। चलिए अब हम लोग देखते हैं ब्लॉक। GIRIDIH में कितना ब्लॉक बताए थे अभी? तेरह। फिर चतरा में बारह ब्लॉक, कोडरमा में छः ब्लॉक, रामगढ़ में छः ब्लॉक, DHANBAD में कितना? दस ब्लॉक। दस है ना कि नौ है? DHANBAD में दस है, बोकारो में नौ है, ठीक है। चलिए उसी तरह अनुमंडल देखना है, सब डिवीजन कितना है, तो GIRIDIH में सबसे ज़्यादा कितना है? चार, चार सब डिवीजन है। चतरा में कितना है? दो। रामगढ़, रामगढ़ कोडरमा में एक एक है। DHANBAD में कितना है? देखिए दोस्तों DHANBAD में भी एक ही है, ठीक है, और बोकारो में दो है, ठीक है। ये चीज़ देखना है आप लोग। देखिए दोस्तों एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन उठ के आ जाते हैं, ठीक है। अनुमंडल पूछ देता है, ब्लॉक पूछ देता है, किससे अलग हुआ है, गठन ईयर तो पूछता ही पूछता है एग्जाम में, ईयर तो स्टार मार्क लगा लीजिए, आप बाकी देख लीजिए, ठीक है। तो ये हम लोग का शॉर्ट रिवीजन रहा ये, आप लोग उधर भूल जाइए, लेकिन ये जो करवाएं बॉक्स में इसको जरूर देखना है, क्या इसको थोड़ा सा रिवीजन करवाते हैं इसको, ठीक है। HAZARIBAGH का आपको होमवर्क है ब्लॉक और अनुमंडल बताना कमेंट करके, ठीक है, इसका नहीं बता रहे हैं हम। चलिए GIRIDIH का उन्नीस सौ बहत्तर, चतरा उन्नीस सौ इक्यानवे, कोडरमा उन्नीस सौ चौरानवे, रामगढ़ उन्नीस दो हज़ार सात, DHANBAD उन्नीस सौ छप्पन, बोकारो उन्नीस सौ इक्यानवे। किससे अलग हुआ? GIRIDIH HAZARIBAGH से अलग हुआ है। किससे अलग हुआ था? HAZARIBAGH से अलग हुआ है। चलिए चतरा भी HAZARIBAGH से, कोडरमा भी HAZARIBAGH से, रामगढ़ भी HAZARIBAGH से, ठीक है। और DHANBAD मानभूम पुराना DHANBAD से अलग हुआ है, और बोकारो DHANBAD से अलग हुआ है। चलिए ब्लॉक देख लीजिए, GIRIDIH में तेरह है, चतरा में बारह, कोडरमा में चतरा में छः, कोडरमा में छः और रामगढ़ में छः, ठीक है। DHANBAD में दस और बोकारो में नौ। अनुमंडल सब डिवीजन देखते हैं, GIRIDIH में चार है, चतरा में दो है और कोडरमा रामगढ़ में एक है और DHANBAD में भी एक है, बोकारो में दो है, ठीक है। I hope कि आप लोगों को समझ जरूर आया होगा, ठीक है। तो हम लोग ऐसे ही ऐसे वीडियो डेली कर, कवर करेंगे। कल हम लोग करेंगे दक्षिणी छोटा नागपुर, कर देख लेंगे कौन सा डिवीजन करना है, तो हम लोग एक एक कर रहे हैं और बहुत बहुत तरीके से हम लोग कर रहे हैं, ठीक है। जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यदि आप मेरे लेक्चर को देखते हैं तो आपको शायद क्लास में ही क्लियर हो जाएगा आप सब चीज़, ठीक है। चलिए तो दोस्तों मिलते हैं कल अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय Bharat, thank you, have a nice day.